तो सवाल ये है कि शिवराद सिंग चोहान नरोतम मिश्रा वहाँ के ग्रह मंत्री चुप क्यूं है इतने दिन बाद भी पाँच दिन बीट गए आज भी उस बच्ची की टोह लेने भाजपा का एक नेता नहीं गया है एक बहुत बड़े नेता है जिनका काम अब हाथ जोड़ के वोट मांगना थोड़ी है हेलीकॉप्टर से रैली अड्रेस करना है कैलाश विजय वर्गिया जी इस अस्पताल से एक किलोमीटर की दूरी पर रहते हैं लेकिन उस बच्ची की टोह लेने उस बच्ची की खबर लेने ना मुख्य मंतरी गए ना ग्रह मंतरी गए और ना कैलाश विजय वर्गिया गए जो लोकल है और वहाँ पर पास में रहते हैं तलिद बच्ची के साथ वो दुष्कर्म हुआ है जो अमानविये है जिसको सोच कर आपकी हाड काप जाएगी इन लोगों के पास बड़े बड़े इश्तिहार मद्धि प्रदेश में लगाने का टाइम है पैसा है हेलीकॉप्टर से घूम घूम कर औरन कटोले से घूम घून कर खूब रैली और भाष़ण बाचने का टाइम है इनके पास कारिकरता महा कुम करने का वक्त है लेकिन इनके पास ये वक्त नहीं है कि उस अबोध बच्ची की तोह ली जा सके उसके परिवार को संथवना दी जा सके प्रशासन और पुलीस से उसके परिवार को वहाँ बुलाया जा सके अन्ततो गत्वा अखबार में फोटो देखकर उसके दादा पुलीस में गया और उन्हें का ये हमारी बच्ची है क्यों छुपाया जा रहा है कि वो दलित परिवार की है क्यों छुपाया जा रहा है कि वो सत्ना की है क्यों छुपाया जा रहा है कि पुलीस की निश्क्रियता और पुलीस के चलते पुलीस और प्रशासन का फेलियर है कि उस लड़की के साथ ये हुआ अगर 24 गंटे पहले F.I.R. दर्ज हो जाती अगर CCTV ट्रैक हो जाते अगर वो बच्ची मिल जाती तो उसके साथ ऐसी अमानवी है ऐसी बरबरता कत्ता ही न होती यह चुनावी महुस्थब मना रहे हैं क्या है चुनाव? क्यों होते हैं चुनाव? चुनाव होते हैं कि वो जनप्रदी जी चुले जाए जो सक्ता में आकर आपके दुख, आपके दर्द, आपकी पीड़ा, आपकी वेदना की बात करें जो उड़न खटोलों पर घूम कर भाशण न दें और बड़े नेता न बनें जो उस बच्ची के लिए और उसके हक के लिए खड़े हो चुनावी महतसब मना रहें ये बात करेंगे महिला सशक्ती करण की ये जो वाटबाउटरी करते हैं रेप पर इनसे बात करो इसकी तो बताएंगे किसी कॉंग्रस शासित राज्य का नाम कहीं पर हुआ ऐसा कि पुलिस की निश्क्रता रही पुलिस ने ना क्राइम और क्रिमनल ट्रैकिंग नेटवर्क सिस्टम देखा ना सीसी टीवी कैमरा देखे ना उसकी सही जगे की शिनाक करी गई उसको भिकारी और विक्षब दिमाग का बता दिया गया किसी और राज में हुआ है ये और मध्य प्रदेश में दलित आदिवासी और महिला होना एक पाप हो चुका है ये मेरा आकड़ा नहीं है ये आकड़ा इस सरकार ने सदन में दिया है तेरा लाख महिलाएं लापता हुई पिछले कुछ सालों में सबसे जादा संख्या मध्य प्रदेश की है एक लाख साथ हजार 180 महिलाएं और 38,000 से जादा नाबालिक बच्चियां नाबालिक के साथ दुशकर्म में नंबर वन अगर कोई स्टेट इस देश की है तो वो मध्य प्रदेश है और शिवराज जी का जंगल राज है 18 सालों में उनकी सत्ता रही ये अलग बात है कि ना उनका एक नीती याद है ना उनका नाम याद आता है प्रदान मंत्री को 18 साल सत्ता में 58,000 रेप के मामले सामने आए मतलब हर दिन मध्य प्रदेश में आठ बलातकार होते हैं 68,000 अगवा होने के मामले सामने आए मतलब 13 बच्चियां 13 महिलाएं रोज की प्रती दिन अगवा की जा रहेंगे उनका परण हो रहा है ये बात करेंगे महिला सशक्ति करण की असलियत ये है कि चाहे आदिवासी के सिर पर पिशाब करने का मामला हो जो भाजपा के नेता ने किया मध्यप्रदेश में चाहे इस दलित बेटी के साथ ये मामला हो चाहे आज सवेरे अभी इस दलित बेटी का मामला चली रहा है उस पर लीपा पोती शिवराज का जंगल राज करी रहा है एक और मामला सामने आ जाता है कादिवासी महीला का, रेप और हत्या का यह असलियत है मध्यप्रदेश की 18 साल से जो लोग बात महीला सशक्ति करण की करते हैं उनकी नाक के नीचे यह हो रहा है महीलाओं के साथ, बच्चियों के साथ लेकिन देश के प्रधान मंतरी, देश के ग्रह मंतरी, देश की महीला बाल विकास मंतरी, देश का महीला आयोग, बाल संगरक्षन आयोग सब मूब में मौन और चुपपी धारे बैठे हुए हैं शिवराज सिंग्चोहान उड़न खटेलों से उड़ उड़ कर भाशण बाच रहे हैं, उनके पास वक्त नहीं है इस बच्ची की खैर खबर लेने का